Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। बहुत ही मस्त और टेस्टी रेसिपी। देखिए मैंने यहाँ पे दो कप जितना जो है सेवई लिया हुआ है। तो चलिए इसे कैसे बनाते देख लेते हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। देखिए मैंने यहाँ पे कच्चे लिए हुए, आप चाहे तो रोस्टर भी ले सकते हैं। रोस्टर लिया है तो, तो भी आपको तभी भी रोस्ट करना ही पड़ेगा। तो चलिए दोनों को भी अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे ऑलरेडी तेल गर्म होने के रखा था, थोड़ा सा तेल डाला हुआ है। आप चाहे तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बटर का भी। चलिए इसे अच्छे से मीडियम फ्लेम पे रखकर रोस्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने तक। देखिए मीडियम आंच पर ही रखना है। आप सुबह के ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और स्मूथ और खुले खुले सेवई जो है बन के रेडी हो जाएगा आपका ब्रेकफास्ट के लिए। देखिए मैंने यहाँ पे इसको अच्छा सा रोस्ट कर रही हूँ। मीडियम फ्लेम पे ही रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं रखना है आपको। अच्छे से रोस्ट कर लीजिए, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। आप मैगी वगैरह बनाना छोड़ देंगे, ऐसे रेसिपी सेवई की बनाएंगे तो बच्चों तो खाना छोड़ देंगे मैगी नूडल्स और बाहर जाके। तो आप घर पे ऐसा बना सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे उसी कढ़ाई में फिर से थोड़ा सा तेल डालकर जीरा और राई डाल लेती हूँ। दोनों को थोड़ा सा चटकने देते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कड़ी पत्ता लिया हुआ है और यहाँ पे कच्ची मूंगफली भी लिया हुआ है, तो इसे भी अच्छी तरीके से मसालों को रोस्ट कर लेती हूँ। मीडियम फ्लेम पे रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं रखना है तो जो मसाले है जल सकते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्च को लंबे लंबे कट कर लिया हुआ है, थोड़ा सा बड़े साइजेस में, तो उसे भी ऐड कर लेती हूँ। और एक प्याज को बारीक सा कट कर लिया हुआ है, इसे भी ऐड करके अच्छी तरीके से भून लेती हूँ। देखिए मीडियम फ्लेम पर रखकर प्याज को भी अच्छी तरीके से भून लीजिए। और उसके बाद मैंने यहाँ पे कैप्सिकम लिया हुआ है, तो इसे भी ऐड कर लेती हूँ। आप चाहे तो इसमें कॉर्न वगैरह कुछ भी जो वेजिटेबल आपको पसंद है वो वेजिटेबल आप इसमें डाल सकते हैं, इस्तेमाल करके बना सकते हैं, गाजर कैबेज वगैरह डालकर। और मैंने यहाँ पे एक टमाटर को भी कट कर लिया हुआ है, ऑप्शनल है, चाहे तो आप डाल सकते हैं तो स्किप कर सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं है तो। मैं यहाँ पे डाल लेती हूँ और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से पका लेती हूँ। देखिए सभी चीज़ें अच्छे से पक चुके हैं हमारे जो वेजिटेबल्स वगैरह हैं। और इसमें हम थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाले तो तीखा नहीं होता है, सिर्फ कलर अच्छा आता है इसका। और उसके बाद मैं यहाँ पे आधी छोटी चम्मच जितना जो है काली मिर्च पाउडर ऐड कर लेती हूँ। और उसके बाद आधे छोटी चम्मच जितना जो है गरम मसाला भी ऐड कर लेते हैं। और उसके बाद नमक ऐड कर लेते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो छोटे चम्मच जितना जो है नमक ऐड किया हुआ है। और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। देखिए मीडियम फ्लेम पे रखकर अच्छे से पका लीजिए सभी चीज़ों को, मसालों को, वेजिटेबल को। देखिए अच्छे से पक चुका है। थोड़ा सा हम हल्दी पाउडर डाल लेते हैं ताकि अच्छे से थोड़ा सा कलर आने के लिए। देखिए अच्छे से मिला लीजिए इसे। देखिए मैंने यहाँ पे सेवई को बिना अलग से उबाले ही ऐसे ही बनाने जा रही हूँ, तो मैं इसमें पानी ऐड कर लेती हूँ। देखिए मैं यहाँ पे दो कटोरी जितना जो है पानी ऐड कर लेती हूँ। मैंने यहाँ पे दो कटोरी सेवई लिया है तो दो कटोरी पानी ऐड कर लेती हूँ। थोड़ा सा आधा ऊपर भी ज़्यादा डाल लेती हूँ। देखिए अब इसे पानी को अच्छे से मिला लेती हूँ सभी मसाले वेजिटेबलों में और इसमें उबाल आने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए अच्छा सा उबाल आ जाना चाहिए इसमें।
देखिए अच्छा सा थोड़ा सा उबाल भी आ रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा धनिया पत्ता भी ऐड कर लेती हूँ और इसे धनिया पत्ता डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा मिला लेती हूँ। देखिए अभी भी अच्छी तरीके से उबाल नहीं आया हुआ है, पूरी तरीके से अच्छा सा गुदगुदा पानी होना चाहिए। देखिए बिल्कुल इसी तरह सा। तो चलिए अब इसमें सेवई डाल लेते हैं। देखिए आप बिना अलग से उबाल कर लेने से अच्छा है आप ऐसे पहले से ही बना सकते हैं, देख सकते हैं आप। देखिए कितना बढ़िया सा स्मेल भी आ रहा है। चलिए अब इसे ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे रखकर अच्छे से पका लेती हूँ। देखिए अच्छे से मिला लीजिए इसमें सेवाएँ सभी। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। अगर हमारे वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। देखिए चलिए अब इसे लीड क्लोज करके दो मिनट के लिए अच्छे से मीडियम फ्लेम पे पका लेते हैं। देखिए यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। देखिए हमारा जो ब्रेकफास्ट है बन के रेडी हो चुका है। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिएगा और हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी आपको मिलते रहेंगे। अगर कोई रेसिपी चाहे तो कमेंट करके ज़रूर बताना। देखिए इसके ऊपर मैं फिर से थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर लेती हूँ गार्निश के लिए और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नींबू का रस भी लिया हुआ है, आधा नींबू का रस, तो इसमें ऐड कर लेती हूँ थोड़ा सा खटास और मिठा लाने के लिए। तो चलिए अब इसे अच्छे से मिला लेती हूँ। देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से देखिए कितना सॉफ्ट और टेस्टी हमारा सेवई का ब्रेकफास्ट जो है बन के रेडी हो चुका है। वाह कितना टेस्टी बना हुआ है। और यह रेसिपी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। कैसा बना कमेंट करके ज़रूर बताना। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।